देख रहां कराईी इतने में लबालब हो गया असी आसी केजी बनाते है उसके लिए बढ़ा कराई आइस में मर्चा हर्दी का बहुत क्हम मात्रा रहता है बिसी मरिश पर बनता का खाडा सब्सक्राइब स्यद के लिए बहुत शंदार है वे आद सांदाज हैं wha Let they live ba सब्सक्राइब करें लोगों का कहना सिर्फ एक मसाले में यहां पर मतन तयार किया जाता है और यहां पर दिन भड़ में 100 kg से प्लस मटन बना जाता है तो चलिए पहले देखते हैं यहां का मैकिंग फिर करेंगे यहां का मटन टेस्ट और आपको बताएंगे टेस्ट होता कैसा तो चलिए करते हैं वीडियो को कंटीनिव यह कितना प्याज काटें अभी 40 kg दिन भड़ में आप कितना प्याज काट देते ह है 80 kg तो इदर जो है अपना गेस जल गया अब इसके उपर यह आ गया कड़ाई तो इसी कड़ाई में मटन बनेगा भी यहां इसमें बनेगा कराई ले तो अब इसमें जाड़ाए सरसों का तेल यह कितना तेल डालिएगा इसमें इस तेल को हीट होने में कितना समय लग आपको 4-5 kg का चुस्ता चर बोदा होगा समिला को इसमें गुर्दा है अच्छा कलेजी हो गया इस पतेला में अभी कितना मटन विया इसमें अभी 20 है और बाखी यहां है चालिक्स अच्छा इधर भी मटन यह है इंगी मटने है अच्छा दोना मिला के साथ किलो के आस पास सबसे पहले गया गरम मसाला अब नेक्स क्या जाएगा वी यह इसमें जीड़ा जएगा जीरा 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 अच्छा निल्च और तेज़ पाथ काफी अच्छा मात्रा में फोरन यूज़ करते ना हां बटन का क्वाइंटिटी भी यह 60 किलो उसे साफ जो है यहां पे फोरन यूज़ क्या गया अब यह डाल दिये प्याज प्याज हो गया अपको एथोरा प्याज डराता है उसमें फोरन के लिए लाल हो गया है इसमें बचाएगा लेशन का पैसर्ण के लिए ले आता है कि लिए प्याज होता गुलाव होता고 न उसके लिए प्याज यौका यह सबसे पहले जो है चुस्ता जाड़ा है अब इसमें लर जो बोलते हैं लर चड़ोदा यह सारा प्लेट में हैं इसका बना दिया जाता है इसका खड़ा खाना रोदा खबादा फिश मीध जाता विया आप फिस में आ इस कि अि यह तें प्छिक गिया है और कलेजि ये फांच हो गया फांच फ्सका एंव檢़ यह जो मट्रेन यह पांच हस् honeymoon यार गुर्दा पांच कलेजी पांच गुर्दा यह मटन कब जागा भी यह मटन अभी 10-15 मिलोट इसको भूजेंगे कुप बढ़िया से उसके बाद मटन जाएगा प्याज गलने के बाद तोरा प्याज गलेगा उसके बाद यह कितने पिसका के लिए जागा भी है सब्सक्राइब हो जाएगा मटन जा रहा इसमें अच्छा यह टोटल भी कितना मटन या भी है यह चालीश केजी है बिसकेजी और डलाएगा अभी यह 40 किलो गया इसी से लग रहा है पुड़ा कड़ाई जो है फुल हो गया है 20 किलो किधर अट आईएगा इसमें इसकी में डेड़ी हो जाएगा राउंड देदे के आपको चलाना पर रहा ना तभी तुझा के मिलेगा घूम घूम के इस मटन को चला रहा है ताकि कहीं मटन जले नहीं मसाला इसमें जाया गने 15 मिलट बाद आपके यहां का कौन सा मटन हो गया यह हमारा कराई हैंडी हो गया इस आ है संदेह डेच से लोग आते हैं ऐसे नेपाल तो बिदेशी नहीं नेपाल साइड से पुरा लोग आता अश्य लिए और दो थे हैंडीます बनाएंगे तीन-चार बजे गाना एक राउंड और बनाएंगे इसे चालिस केजी 50 केजी अभी साट बना रहा है तीन-चार बजे किलपेट में बनेगा सिर्फ मटने बनाते हैं हम दूसरा काम कोई नहीं करते हैं अच्छा ये कलेजी भी निकल जागा भिया जो भी पर लाष्ट में लहसन जा रहा है यह परती एक दिन लहसन डालते हैं अब जाड़ा ये कटा हुआ लड़ चुस्ता वगेड़ा और कलेजी ना चुस्ता चर्वोदा कलेजी इसमें जा रहा है गुर्दा अब कितना समय लगा जसको बनने जाए अब 10-15 मिलट में रेडी हो जाए वह इस मठान को बनाने में काफी मेनत लगा आपी मेनत लगा है एक अग्णटा तब प्रोसस्य चला है घवा जो हलका बशा है तुरस पक जाएगा दस मिलट का अंदर में रिडी हो जाएगा ही कितने टाइम बाद यह चारीश पजास का क्वांटिटी राएगा तभी इस मतन को बनने में जो है थोड़ा बहुत समय है थोड़ा बहुत दस मिलट समय इसे मतन देखने में आपको पुरा कलरफुल नहीं लगड़ा होगा तो कि में हल्दे का मात्रा कम यूज किया गया मिड्स पोडर ना दिया ही नहीं किया इस वज़ा से और यह मटन जो है भाईया बतारे अगर यह मटन आप खाते भी है तो कभी बीमार नहीं पड़िए गया सेहत कि कोई दिकति यह से देख लिगे बिया कराई हेंडी हो गया तुझ कि आ ही अध मिटर को थेजान आयों सुझित बड़िए कि आ य सनुझा नहीं शुद। लाजवाब दस मिलट में हमारे खाना श्राट हो जाएगा यहां पर बाइक लगाने का जगे नहीं मिलता है सामने अच्छा इतना भीर होता है बहुत काफी ज्यादा मेरा नाइट में दुकान बारे साड़े बारे एक विज तक खुलता है उस समय तक भीर रहता है अब बाहर स चाओ से खारे मटन चावल कैसा टेस्ट होता है अंकल बहुत अच्छा होता है कब से आ रहे हैं यहां पर रहते हैं इदर मंगल पूर हमली के साथ आए हैं अच्छा जी घर में आप जैसे बनाते उस टाइप का लग रहा है उससे भी अच्छा लग रहा है आप पहली वड़ है कि पहले भी आए थे आए थे पहले भी तो फाइनली अपना मटन का प्लेट लग चुका है रिडी हम थोड़ा सा चावल लगमा है क्योंकि खाना खाच चुके थे हम सिफ टेस्ट करने के लिए थोड़ा चावल लिया यह देखिए पीस बैतरीन सब पीस दिया गया इसमें यह नली वाला पीस और यह कौन सा पीस है यह सीना वाला इसे रोगन वेर पुड़ा आपको मसल मसाले दार जायके दार नहीं लगडा होगा लेकिन इधर का जो मटन होता है इसी टाइप का होता है तो इधर जो है भीया सिर्फ एक ही मसाला डाल के इस मटन को रेडी करते है तो चलिए देखते हैं टेस्ट कैसा होता है इधर का त्यागिया हलका सब गडीवी इसे काफी सिंपल तरीके से इस मटन को जो है रीडी किया गया है चावल गडीवी छिर्फ गोल मडी स्पोडर ही डाल के इस मटन को तयार किया गया यह देख यह पीस और पीस पुड़ा गुला हुआ है देख रहे हैं पुड़ा हड़ी जो है छोड़ दे रहा यह देखिए एकदम बढ़ यहां तरीका से धीमी धीमी आज पर मटन को रेडी किया गया है और यहां पर मतन बनने से पहले जो यहां पर वहीर लगा देते हैं ऐसा मतन होता है यहां का खाने में खाफी बहत्रीन लगणाई हुआ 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 की जाब भाभधि शाइब जिव्ब एक लैसान भी दाला गया है यह देखता हुआ यह दिखते हैं मसालेदार बिल्कुल भी पसंद नहीं है तो आप एक बार यहां पर आके भीजिट कर सकते हैं यहां का मटन टेस्ट कर सकते हैं कापी बढ़ियां होता है यहां का मटन कम मसालों में एकदम जबरदर तो चलिए इस प्रेट को करते हैं सब फिर मिलेंगे नए जगह पर नए टे